नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका IAS Prep पर। आइए देख लेते हैं 9, 10, 11, 12 फरवरी का current AFFAIR. थोड़ा सा ये लेट में वीडियो आ रहा है, कुछ आप जान रहे हैं स्वास्थ्यगत कारणों से, लेकिन हम इसको जल्दी ही कवर कर लेंगे। PDF आपको जितने भी पीछे के हैं और ये आज शाम तक हर हाल में Facebook ग्रुप पे मिल जाएंगे, IAS Prep का जो Facebook ग्रुप है। आइए स्टार्ट करते हैं। गूगल पर एक अरब छत्तीस करोड़ रुपये का जुर्माना लगाया गया है। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने ऑनलाइन सर्च इंजन गूगल पर ये लगाया है। ये भारतीय बाजार में जो इसने अनुचित व्यापार किया है, ऐसा कहना है सीसीआई का, उस पर लगाया गया है। और ये जो 136 करोड़ का जुर्माना लगा है, ये इसको 60 दिन के भीतर जमा करना है, 60 दिन के अंदर इसको जमा करना है। और ये लगा कैसे, तो ये 2012 में एक शिकायत दर्ज हुई थी इसके ऊपर गलत आचरण के बारे में कि इसने गलत तरीके से कमाया है। और गलत ये था कि इन्होंने जैसे दूसरों की कंपनियों को, मान लीजिए कोई प्रोडक्ट है और इनका भी प्रोडक्ट है, दूसरी कंपनी का भी है, तो आप सर्च करेंगे तो इन्हीं का आता था, दूसरों के प्रोडक्ट को सर्च करने के दौरान ये दबा देते थे, तो ऐसा किया गया है। और ये माना जा रहा है कि ये जो इन्होंने यहाँ पर जितना कमाया था उसका केवल 5% ये जुर्माने के तौर पर लगाया गया है। 60 दिन के भीतर जमा करने की बात है। और ये फैसला 2012 में मैट्रीमनी डॉट कॉम और consumer unity and trust society की शिकायत पर यह आया है। देखिए कितना पैसा ये लोग कमाते हैं। आइस हॉकी के लिए गिनीज बुक में रिकॉर्ड दर्ज कराने के लिए लद्दाख में अंतर्राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता हुई है। आइस हॉकी जो खेल होता है उसको गिनीज बुक में दर्ज कराने के लिए लद्दाख क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो प्रतियोगिता आयोजित की गई, इसमें अमेरिका, जर्मनी, कनाडा, स्लोवाकिया, रूस और स्थानीय टीमों ने हिस्सा लिया है। और यहाँ पर इम्पोर्टेंट ये है, इसका आयोजन Ladakh winter sports club, hockey foundation और लालोक विंटर स्पोर्ट्स की ओर से किया जाना है। खेलो इंडिया स्कूल में गेम्स जो हुए इसके अंतर्गत, उसमें 38 स्वर्ण के साथ कई बार ये न्यूज़ हम डिस्कस कर चुके हैं। अब अंत में ये रिजल्ट आया है कि हरियाणा शीर्ष पर है, 38 स्वर्ण और 26 रजत इसे मिले हैं। महाराष्ट्र सेकंड स्थान पर और दिल्ली तीसरे स्थान पर इसमें रहा है। खेल मंत्री कर्नल राज्यवर्धन राठौर ने खेलों में पहला स्थान हासिल करने के लिए हरियाणा को ट्रॉफी दी। तो ट्रॉफी तो मिलेगी जो प्रथम स्थान प्राप्त करेगा। आप लोग भी अपने क्षेत्र में प्रथम स्थान प्राप्त करिए। ग्रास रूट इंफॉर्मेटिक्स पर राष्ट्रीय बैठक राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र इसको करवा रहा है। 2018 ये जो ग्रास रूट इंफॉर्मेटिक्स है 8 फरवरी से 10 फरवरी तक एक 3 दिवसीय राष्ट्रीय बैठक का आयोजन कर रहा है दिल्ली में। थीम इसका है साइबर सुरक्षा और नवाचार। इसमें व्यापक प्रासंगिक मुद्दों जैसे उभरती हुई तकनीक, इंटरनेट, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इसको कहते हैं, मशीन के बारे में बड़े स्तर पर डाटा विश्लेषण, साइबर खतरा और इससे पार पाने के उपाय, डिजिटलीकरण के प्रतिमान को बदलना और उसका सुरक्षा पर क्या प्रभाव पड़ सकता है, इन सारी चीज़ों पर चर्चा इसमें की गई। ये आज की आवश्यकता है। एनआईसी की स्थापना देखा जाए तो उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी और तब से ये ज़मीनी स्तर से ई गवर्नमेंट के अनुप्रयोगों के साथ डिजिटल अवसरों को बढ़ावा देते हुए सतत विकास के रूप में उभरा है। उच्च न्यायालय ने गोवा में अट्ठासी कंपनियों को लौह अयस्क के खनन के पट्टे की अवधि दूसरी बार बढ़ाने का आदेश दिया है। तो उच्चतम न्यायालय, सॉरी यहाँ उच्च न्यायालय मत समझिएगा, उच्चतम यानी माननीय माननीय सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है। 2015 में गोवा में अट्ठासी कंपनियों को लौह अयस्क खनन के पट्टे की अवधि दूसरी बार बढ़ाने का आदेश इन्होंने उसको जो था उसको रद्द कर दिया है। देखिए दो बार हो दिया है, मैं गलत बोल गया था, रद्द कर दिया है, दो गलतियां इसमें हुई थी। उच्चतम न्यायालय ने केंद्र और गोवा सरकार के पट्टे को नई पर्यावरणीय मंजूरी देने को कहा है। इस वर्ष 15 मार्च तक खनन का काम जारी रखा जा सकता है। अदालत ने एनजीओ गोवा फाउंडेशन, फाउंडेशन द्वारा दायर एक याचिका पर सुनवाई की थी। एमसीएलआर के साथ बेस रेट, तो भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा प्रमुख बाजार ब्याज दरों में की गई कटौती का लाभ बैंकों द्वारा तेजी से इसे ग्राहकों तक पहुंचाने के लिए एक और प्रयास किया है। ये याद रखिएगा कि किस लिए है, है ना। और अगले वित्त वर्ष यानी 1 अप्रैल 2018 से बेस रेट को marginal cost of funds based, प्रश्न ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, इकोनॉमी से ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते हैं, current affairs से, बेस्ड लैंडिंग रेट के साथ जोड़ा जाएगा। आरबीआई ने 1 अप्रैल 2016 को एमसीएलआर की शुरुआत एक ऐसे सिस्टम के रूप में की थी, ये एमसीएलआर के बारे में हम बात कर रहे हैं, जिसमें उसकी नीतिगत दरों का फायदा ग्राहकों तक पहुंचे, लेकिन वाणिज्यिक बैंकों ने इसे स्वीकार करने में कम रुचि दिखाई थी। वे बेस रेट व्यवस्था को ही प्राथमिकता दे रहे थे, तो अब ऐसी व्यवस्था की गई है। गूगल और एनसीईआरटी के बीच समझौता हुआ है। सूचना और संचार प्रौद्योगिकी पाठ्यक्रम में डिजिटल नागरिक और सुरक्षा पर पाठ्यक्रम शुरू करने को लेकर एक समझौता इसमें किया गया है। राष्ट्रीय शिक्षा अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, जिसकी किताबें आप एनसीईआरटी की पढ़ते हैं, के पाठ्यक्रम में सूचना प्रौद्योगिकी और संचार प्रौद्योगिकी पर भी का भी पाठ्यक्रम है और ये शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम में शामिल है। इसी कंपनी इस प्रशिक्षण के लिए कोई शुल्क नहीं लेगी, यानी कि ये अच्छा काम है गूगल का। यह कोर्स देश भर में 14 लाख स्कूलों में शुरू किया जाएगा गूगल के द्वारा, और कक्षा 1 से 12 तक के छात्र छात्राओं को इसका फायदा मिलेगा। स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत अब तक 11 राज्यों और संघ शासित प्रदेशों को ओडीएफ घोषित किया जा चुका है। इंपॉर्टेंट है, कई बार परीक्षा में ऐसे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। तो यहाँ पर जो स्टेट हैं उनको आपको ध्यान रखना है। 8 फरवरी 2018 तक का ये अपडेट है। ओडीएफ आप जान ही रहे हैं, खुले में शौच से मुक्त जो होते हैं, open defecation free, defecation free जो होते हैं उन्हीं की बात होती है। तो अब तक 11 राज्यों, संघ शासित प्रदेशों, इसमें जो राज्य हैं उनका नाम एक बार हम यहाँ पढ़े ले रहे हैं। सिक्किम, हिमाचल प्रदेश, केरल, उत्तराखंड, हरियाणा, गुजरात, चंडीगढ़, दमन और दीव, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, मेघालय, ये इसमें शामिल है। सिक्किम खुले में शौच से मुक्त होने वाला पहला राज्य था, है ना, ओडीएफ होने वाला पहला राज्य था जिसको घोषित किया गया था ऐसा। भारत ब्रिटेन के बीच में परिवहन व्यवस्था और यात्री सेवा में सुधार के लिए समझौता ज्ञापन। तो सार्वजनिक परिवहन व्यवस्था और यात्री सेवाओं के लिए जो ये हुआ है तो याद रखिएगा भारत और ब्रिटेन के बीच में हुआ है। इसके अंतर्गत यात्री सेवाओं, डेटा विश्लेषण, बिजली के वाहनों को शामिल करने, प्रौद्योगिकी की शुरुआत, परिवहन और यात्री सूचना, शहरी परिवहन योजना, नीति का प्रावधान, परिवहन संस्थागत संगठन, प्रशासन और जवाबदेही व्यवस्था, ये सारी चीज़ें इसमें की गई हैं, सब होता रहता है। तो इससे समाज में सभी हिस्सों के लोगों को गुणवत्तापूर्ण सार्वजनिक परिवहन व्यवस्था तक पहुंच प्राप्त होगी। मिस्र में आतंकवादियों के खिलाफ व्यापक सुरक्षा अभियान। तो मिस्र ने पूरे देश में आतंकवादियों और आपराधिक तत्वों के खिलाफ व्यापक सुरक्षा अभियान चलाया है। इस अभियान का मुख्य उद्देश्य क्या है? सिनाई प्रायद्वीप, नाइल डेल्टा के कुछ हिस्सों और पाकिस्तान, सॉरी, पश्चिमी रेगिस्तान। देखिए जहां पर आतंकवादी का नाम है पाकिस्तान अपने आप पता नहीं क्यों आ जाता है, सॉरी। पश्चिमी रेगिस्तान में गतिविधियों में जो व्यस्त ये आतंकवादी हैं, सशस्त्र समूहों को बाहर करने के लिए एक योजना का क्रियान्वयन करना है। आतंकवादी नहीं, गतिविधियां कर रहे सशस्त्र समूहों को बाहर करने के लिए। आज मुझसे मिस्टेक बहुत हो रही है, sorry. Justice Abhilasha Kumari, justice Abhilasha Kumari ने मणिपुर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस के कार्यभार को संभाल लिया है। इंपॉर्टेंट है यहाँ पर कि हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह जी थे, उनकी ये पुत्री हैं। मणिपुर की राज्यपाल नजमा हेपतुल्ला ने उन्हें पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। तो ये राज्यपाल इस समय मणिपुर की नजमा हेपतुल्ला जी हैं, पहले ये सेंटर में मिनिस्टर हुआ करती थी। पीएम मोदी और जॉर्डन के शाह अब्दुल्ला द्वितीय के बीच में कुछ समझौते हुए हैं और ये तीन देशों की यात्रा पर गए थे ना, फिलिस्तीन समेत। तो ये जरा दो देश और कौन थे आप बताइएगा मैसेज करके। तो बैठक के बाद मोदी ने कहा कि उनकी यात्रा में भारत और जॉर्डन के परस्पर संबंध मजबूत होंगे। ये सब होता ही रहता है। सुरक्षा, स्थिरता और आतंकवाद। देखिए आतंकवाद पूरे विश्व को ऐसा कोई भी कोना नहीं है जहां पर अपना प्रभाव न छोड़ रहा हो, दुष्प्रभाव। तो ये सारी चीज़ें। मोदी पहली बार जॉर्डन गए हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। चंद्रशेखर रथ मशहूर साहित्यकार ये थे, इनका निधन हुआ है। उड़ीसा के साथ साथ में ये पूरे देश के मशहूर प्रसिद्ध साहित्यकारों में इनका नाम गिना जाता था। पद्मश्री अवार्ड के लिए भी इनको चुना गया था इस साल।
बहुत सारी कहानियाँ, उपन्यास, इन्होंने कविताएँ लिखी हैं। तो उड़ीसा साहित्य अकादमी, सारला पुरस्कार, अति बड़ी जगन्नाथ पुरस्कार, केंद्र साहित्य अकादमी पुरस्कार, ये सब इनको मिल चुके हैं। यंत्रारूढ़, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट होता है, इनका जो रचना है इनकी वो याद रखिएगा। असूर्य उपनिवेश व नवजातक आदि तीन उपन्यासों की रचना करने के साथ साथ सोलह शॉर्ट स्टोरी संकलन, समसामयिक विषयों पर लेख, ये सब ये लिखते रहे हैं। इंदिरा नूई आईसीसी की पहली महिला स्वतंत्र निदेशक बनाई गई हैं। इंपॉर्टेंट है, पेप्सिको की चेयरमैन हैं, इन पे प्रश्न पूछा जा चुका है, UPSC ने भी पूछा है। 9 फरवरी 2018 को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के स्वतंत्र निदेशक का कार्यभार इन्होंने संभाला, नियुक्त की गई और पहली महिला स्वतंत्र निदेशक होंगी ये। 2018 में ये बोर्ड से जून में जुड़ेंगी, दो साल के लिए नियुक्ति की गई है। दोबारा नियुक्त इसमें किया जा सकता है, ये ध्यान रखिएगा। प्रश्न आईएएस में ऐसे बनते हैं कि दोबारा हो सकता है कि नहीं हो सकता। भारत ने आईटीटीएफ ओमान ओपन में दो रजत एक कांस्य पदक जीते हैं। तो ये मस्कट में, ध्यान रखिएगा, ये मस्कट में चल रहा था। और ओपन टेबल टेनिस टूर्नामेंट में विश्व जूनियर एवं cadet open table tennis tournament में दो रजत और एक कांस्य पदक भारत ने जीता। स्वास्तिका घोष, ये नाम याद रखिएगा, इन्होंने वरुणी जायसवाल वरुणी जायसवाल के साथ मिलकर सीरिया को हराकर, सीरिया इसमें हारा है, बालिका टीम वर्क का रजत अपनी झोली में डाला। फाइनल में चीन से हार का मुकाबला इनको करना पड़ा। तो ये नाम याद रखिएगा, किस खेल से संबंधित होते हैं पूछ लिया जाता है। कैडेट लड़कों के वर्ग में अगर देखा जाए तो ये ऋषिकेश मल्होत्रा और जस मोदी क्वालिफाइंग दौर में सऊदी अरबिया और इंडोनेशिया के खिलाड़ियों को इन्होंने मात दी। इस जोड़ी ने ओमान, ए जॉर्डन और सीस, ये सारी चीज़ें हैं। कैडेट बालिका टीम में सुहाना सैनी और अनन्या कांस्य पदक जीतने में सफल रही हैं, तो ये ध्यान रखिएगा। आनंद मैरिज अधिनियम दिल्ली में लागू। आनंद मैरिज अधिनियम आप जानते हैं सिख समुदाय से रिलेटेड है और कि इन्होंने इसकी लगातार मांग रखी थी। तो 9 फरवरी 2018 को इसे अधिसूचित कर दिया गया है। अब सिख समुदाय की शादी इस अधिनियम के तहत पंजीकृत हो सकेगी। इसे संसद और राष्ट्रपति ने पहले ही मंजूरी दे दी थी। हरियाणा और पंजाब इसे अपने यहाँ पहले से ही लागू कर चुके हैं। स्टेट याद रखिएगा। दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधन समिति लंबे समय से इसकी मांग कर रही थी। सिख समुदाय की मांग रही है कि उनकी शादी आनंद मैरिज एक्ट के तहत रजिस्टर्ड की जाए, तो अब ये हो गई है। सरदार जी लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। यह अधिनियम 1909 में बनाया गया था, अगर इसके बारे में बात करें, और इसके बाद में 1955 में हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन को जोड़ते हुए हिंदू विवाह अधिनियम बना दिया गया था। इंपॉर्टेंट है।
स्वच्छ भारत स्वच्छता पार्क का दिल्ली में उद्घाटन हुआ है। तो पर्यावरण स्वच्छता मंत्रालय थोड़ा ध्यान रखा करिए। संस्थान और टाटा ट्रस्ट के सहयोग से पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय ने ये स्वच्छता पार्क विकसित किया है। उमा भारती मिनिस्टर हैं, उन्होंने ही इसका उद्घाटन किया। विभिन्न सुरक्षित तकनीकी विकल्पों के माध्यम से जागरूकता पैदा करने के उद्देश्य से नई दिल्ली में सीजीओ कॉम्प्लेक्स में यह स्वच्छता पार्क विकसित किया गया है। पार्क शौचालय प्रौद्योगिकियों और ठोस और तरल अपशिष्ट प्रबंधन तकनीक से संबंधित विभिन्न विकल्पों को दर्शाता है और भी इसमें बहुत सारी चीज़ें कि कैसे क्या स्वच्छता अभियान में क्या किया जाए, सारी चीज़ें इसमें बताई जाएंगी। भीमा कोरेगांव हिंसा की जांच के लिए महाराष्ट्र सरकार ने न्यायिक आयोग नियुक्त किया। तो ये जय नारायण पटेल, ये वहाँ के सेवानिवृत्त न्यायाधीश हैं, तो जय नारायण पटेल जी को इसका अध्यक्ष बनाया गया है। इसके अलावा सुधीर श्रीवास्तव अतिरिक्त मुख्य सचिव जो हैं, उन्होंने कहा कि पटेल के अतिरिक्त, मतलब इनके अलावा पूर्व मुख्य न्यायाधीश, महाराष्ट्र के मुख्य सचिव और सुमित मलिक भी इन दो सदस्यीय पैनल का हिस्सा होंगे, है ना। और ये ध्यान रखिएगा। आगे बात करते हैं हम, पुणे में भीमा कोरेगांव में नए साल के मौके पर आयोजित शौर्य दिवस के दौरान हिंसा भड़की थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। आईएनएस गरुड़, ये इस बीच चर्चा में रहा है। Integrated automatic aviation meteorological system इसका जो पूरा नाम है, तो इसका उद्घाटन हुआ है। और इस एकीकृत स्वतः विमानन मौसम विज्ञान प्रणाली के साथ स्थापित ये चौथा वायु स्टेशन है। आईएनएस जो गरुड़ है, तो जो इसमें जितना होना है उसमें ये चौथा है। नौसेना वायु स्टेशन के मौसम संबंधी बुनियादी ढांचे का आधुनिकीकरण के लिए भारतीय नौसेना की एक महत्वाकांक्षी परियोजना है आई ए ए एम एस, ठीक है ना, तो ये ध्यान रखना है। आईएनएस गरुड़ में स्थापित आई ए ए एम एस परियोजना मौसम निगरानी प्रक्रिया के ऑटोमेशन के माध्यम से विमानन सुरक्षा को एक प्रमुख प्रोत्साहन देगा। इसमें एक विशेष अलार्म की सुविधा है जो ड्यूटी कर कार्यरत ड्यूटी पर कार्यरत कर्मचारियों को मौसम पैरामीटर में हो रहे किसी भी असामान्य परिवर्तन जो कि सुरक्षित उड़ान परिचालन को प्रभावित कर सकता है के संबंध में चेतावनी देती है। प्रधानमंत्री मोदी फिलिस्तीन के सर्वोच्च सम्मान ग्रैंड कॉलर से सम्मानित। प्रश्न मैंने किया था लेकिन उत्तर अभी सब लास्ट तक इसी में मिल जाएगा, तो ये ध्यान रखिएगा किस देश ने किया है। UPPCS के लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कभी कभी UPSC में भी ऐसे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। और पहले जो मतलब आधिकारिक यात्रा पहुंचने वाले मोदी जो हैं, ये पहले प्रधानमंत्री हैं फिलिस्तीन की यात्रा पर पहुंचने वाले। अभी तक के भारत से कोई नहीं गया था, तो ये सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। Grand collar of the state of फिलिस्तीन सम्मान से इनको सम्मान किया गया है। किंग सलमान, बहरीन के किंग हमाद, चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग पहले ही इस सम्मान से सम्मानित किए जा चुके हैं। यूनानी चिकित्सा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन ये 10 फरवरी 2018 को नई दिल्ली में आयोजित किया गया। और यह वर्ष यूनानी बिरादरी के लिए विशेष है क्योंकि अजमल खान जी की ये जयंती है। और अजमल खान के बारे में अगर हम बात करें तो ये प्रतिष्ठित भारतीय यूनानी चिकित्सक थे अजमल खान जी। सम्मेलन की थीम जो है मुख्य धारा स्वास्थ्य सेवा में यूनानी चिकित्सा प्रणाली का एकीकरण है। संस्कृत भाषा केंद्र का उद्घाटन किया गया है, गृह मंत्री राजनाथ सिंह जी ने किया। अहमदाबाद के गुजरात विश्वविद्यालय में ये हुआ है। यह केंद्र संस्कृत में बोलचाल सिखाने के लिए छः महीने का पाठ्यक्रम चलाएगा। यह केंद्र संस्कृत भाषा को प्रसिद्ध करने का भी प्रयास करेगा। आगे हम बात करते हैं पाठ्यक्रम में के लिए संस्कृत का कोई पूर्व ज्ञान आवश्यक नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अध्ययन शुल्क पाँच सौ रुपये तय किया गया है केवल। जिनको सीखना हो आप लोग देख लीजिए, इसको अप्लाई कर दीजिए। अबू धाबी में प्रथम हिंदू मंदिर की आधारशिला रखी गई है। अभी तक वहाँ पे कोई भी मंदिर नहीं था हिंदू, तो यूएई यात्रा के दौरान ऐसा किया गया। दुबई के ओपेरा हाउस में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मंदिर का शिलान्यास हुआ। बीस हज़ार स्क्वायर मीटर में मंदिर बनेगा, 2020 तक निर्माण पूरा होगा। पैडमैन पर पाकिस्तान में प्रतिबंध लगा दिया गया। भारतीय अभिनेता अक्षय कुमार की ये फिल्म है, देखनी चाहिए ये फिल्म। और इसमें प्रतिबंध जो भी लगा रहे हैं वो काफ़ी, जो भी इसका विरोध कर रहा है या प्रतिबंध लगा रहा है, देखने नहीं जा रहा है, वो काफ़ी पिछड़े किस्म का है, बैकवर्ड है। पाकिस्तान के फेडरल सेंसर बोर्ड ने फिल्म के प्रदर्शन की मंजूरी ये कह के नहीं दी कि परंपरा और संस्कृति के खिलाफ है ये। खैर पता नहीं क्या परंपरा और संस्कृति के खिलाफ क्या हो जाता है, कुछ समझ में नहीं आता। फ्लाई ऐश के बेहतर प्रबंधन के लिए ऐश ट्रैक मोबाइल ऐप बनाया गया है। तो केंद्रीय विद्युत नवीन एवं नवीकरण ऊर्जा मंत्रालय की ये पहल है और इसके मंत्री आर के सिंह ने वेब आधारित निगरानी प्रणाली मोबाइल ऐप ऐश ट्रैक को लॉन्च किया है। फ्लाई ऐश का उचित प्रबंधन न केवल पर्यावरण के लिए महत्वपूर्ण है बल्कि हमारे लिए भी, क्योंकि बिजली संयंत्रों द्वारा उत्पादित ऐश जमीन का बड़ा हिस्सा घेरता है। तिरसठ प्रतिशत जो फ्लाई ऐश है इसका उपयोग किया जाता है और यह उपयोग बढ़ाकर हंड्रेड प्रतिशत करने की बात हो रही है। यह निर्माण उद्योग के कार्यों में संसाधन सामग्री के रूप में काम आता है। पोर्टलैंड सीमेंट बनाने में, ब्रिक्स, बाइक, ब्लॉक, टाइल्स आदि के निर्माण में, ब्रिक्स, ब्लॉक और टाइल्स जो होते हैं उसमें ये प्रयोग किया जाता है। पंजाब नेशनल bank व राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सर्विसेज लिमिटेड का समझौता एक हुआ है। इधर तो ये देखिए चर्चा में इतने, इतने बड़े घोटाले में फंस गया है। सूचना उपयोगिता के लिए समझौता हुआ और समझौते का उद्देश्य भारत में सूचना के बुनियादी ढांचे में वृद्धि करना है। यह समझौता वित्तीय जानकारी के भंडारण में सक्षम होगा और गलतियों को पहचानने में मदद करेगा तो साथ ही विभिन्न दावों को शीघ्रता से सत्यापित भी करेगा। कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल में समयबद्ध तरीके से समाधान की सुविधा भी इसे मिल जाएगी। चार्लोट काल्ला ये स्वीडन की हैं और इन्होंने प्योंगचांग में जो शीतकालीन ओलंपिक चल रहे हैं वहाँ पर पहला स्वर्ण पदक अपने नाम किया है, इसलिए ये चर्चा में रही। कालरा ने महिलाओं के स्कियाथलॉन क्रॉस कंट्री रेस में नॉर्वे की मेरिट बजारगैन को लगातार तीसरी बार स्वर्ण पर कब्जा करने से रोक दिया, नहीं तो वो तीसरी बार जीती। शीतकालीन ओलंपिक दक्षिण कोरिया के शहर प्योंगचांग में 9 से 25 फरवरी तक आयोजन किया जा रहा है इसका। बानवे देशों के करीब तीन हजार एथलीट इसमें भाग ले रहे हैं। इस दौरान सात खेलों में अपनी दावेदारी पेश करेंगे। सात खेल, तीन हजार एथलीट, नब्बे देश, ये ध्यान रखिएगा सब। भारत की ओर से cross country skier Jagdish Singh और ल्यूज एथलीट शिवा केशवन इस आयोजन का हिस्सा बनेंगे। राष्ट्रीय कृमि मुक्त पहल बहुत इंपॉर्टेंट है ये। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री जेपी नड्डा ने इसको लॉन्च किया और इस गुरुग्राम के एक समारोह में इसका शुभारंभ हुआ है। बत्तीस दशमलव दो करोड़ की लागत है और ये छोटी अवधि के दौरान बड़ी संख्या में बच्चों तक पहनने वाले, पहुँचने वाले सबसे बड़े सार्वजनिक स्वास्थ्य कार्यक्रमों में से एक है। इसमें जो राष्ट्रीय डीवर्मिंग डे 10 फरवरी और 10 अगस्त को हर साल आयोजित किया जाता है। परजीवी कृमि संक्रमण की अगर हम बात करें, यहाँ से प्रश्न बन सकता है, विश्व भर में 836 मिलियन से अधिक बच्चों पर इसके संक्रमण का जोखिम होता है और 14 वर्ष आयु वर्ग के 1 से 14 वर्ष यानी एक साल से लगा के 14 साल तक के बच्चों को 241 मिलियन जो बच्चे हैं इनमें जो आंत्र कीड़े का ये जोखिम होता है, आप देखते होंगे पेट में कीड़े जिसको बोलते हैं, मिट्टी संचारित कृमि संक्रमण के नाम से भी इसको जाना जाता है। एस टी एस के बारे में अगर हम बात करें तो कृमि जो यानी कीड़े होते हैं मल द्वारा दूषित मिट्टी के माध्यम से फैलते हैं, जिन्हें मिट्टी संचारित कृमि, आंत्र परजीवी कीड़े कहा जाता है। गोल कृमि यानी अस्कारियासिस लंबियाराई लंबरिकाइड, ये नाम याद रखिएगा सब, प्रश्न पूछा जाएगा, UPSC के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वीप वार्म जिनको ट्राचस्यूरिस ट्रांचयूरिया, अंकुश कृमि यानी नेक्टर अमेरिकानस और एंक्लोस्टोम डिओडिनल, ये इसके अंतर्गत आते हैं जो कि मनुष्य को संक्रमित करते हैं। विद्या कांबले महाराष्ट्र राज्य में लोक अदालत के एक पैनल का सदस्य बनने वाली पहली ट्रांसजेंडर है, बहुत इंपॉर्टेंट है। दस वर्षों में एक सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में ये कार्य कर रही थी। आसमा जहांगीर की बात करें तो ये पाकिस्तान की चर्चित मानवाधिकार वकील और सामाजिक कार्यकर्ता, 11 फरवरी को इनको निधन हो गया, दिल का दौरा पड़ने से, छाछठ साल की थी। पाकिस्तान की आयरन लेडी इनको कहा जाता था, इसलिए इंपॉर्टेंट है। आसमा ने ह्यूमन राइट्स ऑफ पाकिस्तान की स्थापना की और उसकी अध्यक्षता भी इन्होंने की। बिहार में खुली सिगरेट की बिक्री पर रोक लगा दिया गया है। ऐसा करने वाला यह बारहवां राज्य है। इसके पहले उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, सिक्किम, जम्मू कश्मीर, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मिजोरम, चंडीगढ़, पंजाब और दिल्ली में ऐसा किया जा चुका है। अच्छा, इसको क्या आपको लगता है कि इससे कुछ फर्क पड़ता है?
फ़र्क ये पड़ता है कि पैकेट ही खरीदनी पड़ेगी तो जो छोटे तलब वाले लोग हैं उनको थोड़ी दिक्कत हो सकती है, लेकिन कोई बहुत नहीं, फिर भी ये पॉजिटिव कदम है। तंबाकू नियंत्रण अधिनियम की धारा सात के तहत सभी तरह के तंबाकू उत्पादों के पैकेट से पचासी फ़ीसदी भागों पर चित्रात्मक स्वास्थ्य चेतावनी देना अनिवार्य है। अब जब कोई खुली सिगरेट खरीदता है तो उसके हाथ में तो पैकेट आती नहीं है, उसको तो बढ़िया सिगरेट मिल जाती है वाइट कलर की या ब्लैक कलर की, जिस कलर की भी होती हो, तो वो उस पिक्चरो पिक्टोरल वार्निंग को देखने में चूक जाता है। कहने का मतलब वो दिखा, उसको गवर्नमेंट दिखाने में चूक जाती है, इसीलिए ऐसा किया जा रहा है। रोहन मोरे भारतीय तैराक हैं, महाराष्ट्र के पुणे में ये रहते हैं और समुंदर में तैराकी के लिए जाने जाते हैं। बहुत ही ये बड़ा कारनामा करने वाले व्यक्ति हैं। 11 फरवरी 2018 को सबसे कम उम्र में ओशन सेवन चैलेंज पूरा करके इन्होंने इतिहास रचा है। एशिया के पहले शख्स ऐसा बन गए हैं करने वाले। उन्होंने सातवें चैलेंज के तौर पर न्यूजीलैंड के कुक स्ट्रेट को पार किया। रोहन के बारे में अगर हम देखें तो पहले दुनिया दुनिया के आठ लोग ही रोहन से पहले अगर देखा जाए तो दुनिया के आठ लोग ही इसको पूरा कर सके हैं। रोहन ने कुक स्ट्रेट में करीब 22 किलोमीटर की दूरी आठ दशमलव तीन सात घंटे में तैरकर पूरी की। ओशन सेवन चैलेंज के बारे में थोड़ी सी हम बात करें तो इस मैराथन में स्विमिंग चैलेंज में तैराक को सात लंबी दूरियाँ अलग अलग समुद्रों में पार करनी होती है। इसे सात महाद्वीपों की सबसे ऊँचे पर्वत जो चोटी है है ना ना तो उसके बराबर माना जाता है, उसको चढ़ने के बराबर। इसमें चैलेंज में North Channel, the Cook Strait, the Molokai Channel, the English Channel, the Catalina Channel, the Tsugaru Strait और स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर। इसको आप देख लीजिएगा जरा मैप में शामिल हैं, तो ये नाम याद रखिएगा इनका। गेबोरा होटल, ये दुनिया में सबसे ऊंचा होटल अब हो गया है और इसने अपना ही पुराना रिकॉर्ड तोड़ा है। गेवेरा होटल नामक पचहत्तर मंजिला ये नया होटल तीन सौ छप्पन मीटर ऊंचा है। बारह फरवरी को मेहमानों के लिए इसे खोला गया। इससे पहले दुनिया का सबसे ऊंचा जो होटल था ये दुबई में ही था, Z Z W Marriott Marquis, और इस नए होटल से ये महज एक मीटर छोटा है। अब गोवेरा होटल पेरिस के एफिल टावर से भी छप्पन मीटर ऊंचा है और 528 कमरों का होटल है, बहुत बड़ा। शिवा केशवन, देखिए नाम आ ही गया। शीतकालीन ओलंपिक में भी हमको, हम लोगों ने इनको भेजा था और लंबे समय से भारत का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं शीतकालीन ओलंपिक में। शिवा केशवन ने अपने दो दशक के से अधिक लंबे इंटरनेशनल कैरियर से संन्यास ले लिया, अब नहीं जाएंगे। दृष्टिबाधित शतरंज चैंपियनशिप के बारे में बात कर लें तो कर्नाटक के किशन गांगोली, ये नाम इंपॉर्टेंट है, तो इन्होंने 11 फरवरी 2018 को दृष्टिबाधित राष्ट्रीय ए शतरंज चैंपियनशिप खिताब पर पांचवी बार कब्जा जमाया है। गुजरात के अश्विन मकवाना और उड़ीसा के सौंदर कुमार प्रधान क्रमशः दूसरे और तीसरे स्थान पर रहे हैं। इंपॉर्टेंट है। ईल मछली की तीन नई प्रजातियां खोजी गई। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के वैज्ञानिकों ने बंगाल की खाड़ी के उत्तरी तट पर ईल मछली की तीन नई प्रजातियां ये खोजी हैं। ये तीनों प्रजातियां कौन-कौन सी हैं, इनके बारे में हम बात कर लें तो ये प्रजातियां हैं जिम्नोथोरैक्स स्यूडोटाइल, ये बंगाल की खाड़ी के दीघा तट पर खोजी गई है और ये पृष्ठीय पक्ष गहरे भूरे और सफ़ेद डाट्स हैं इसके पीछे, मतलब पृष्ठीय पक्ष यानी जो ऊपर पीठ है। यह मछली लगभग एक फुट से डेढ़ फुट तक लंबी है। जिम्नोथोरेक्स विशाखाएंसिस ये विशाखापत्तनम तट पर खोजी गई है, एक फुट लंबी है, भूरे रंग की है। एनसीएल कोर प्रोपिंकुआ, और ये द हिंदू की न्यूज़ है। ये ये भी बंगाल की खाड़ी के विशाखापत्तनम तट पर ही खोजी गई है। इसका रंग रेडिश ब्राउन और इस पर सफ़ेद रंग के धब्बे हैं। इसकी लंबाई एक फुट से कम है। इस तरह बारह तारीख का ये तक का कवर हो गया है। आगे हम फिर से एक एपिसोड में करके फिर बराबर में आ जाएंगे, यानी कि डे बाय डे तीन चार दिन पे हम करते हैं, फिर वो शेड्यूल पे आ जाएगा। अच्छे से पढ़िए, खूब बढ़िया से तैयारी करिए। पहली बार अगर देख रहे हैं आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं और अच्छा लगे तो शेयर भी कर सकते हैं। लोगों की हेल्प करने के लिए आप ऐसा कर सकते हैं। Thank you, thank you very much.